हरे कृष्णा। हरे हरे ओ हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अन्य ग्रहों की सुगम यात्रा श्री श्रीमद एसी भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद के द्वारा रचित सर्वप्रथम पुस्तकों में से एक इस पर चर्चा करेंगे। ये अंग्रेजी में easy journey to other planets के नाम से प्रभुपाद ने कुछ एसेज लिखे थे। 1960 में जब वो अमेरिका भी नहीं गए थे उसके पहले, और ये अलग अलग ऐसे या निबंध के रूप में उनकी बैक टू गॉडहेड मैगजीन में कुछ इसके पोर्शन छपे थे। लेकिन बाद में श्रील प्रभुपाद जब अमेरिका चले गए तो उन्होंने पूरा जो लिखा था इसको संकलित करके एक पुस्तक का रूप दिया और उसको नाम दिया गया easy journey to other planet या अन्य ग्रहों की सुगम यात्रा। प्रभुपाद ने ऐसा नाम क्यों दिया और ये पुस्तक उनकी पहली पुस्तकों में से क्यों है, इसके पीछे भी एक बैकग्राउंड है जो आज के हमारे जो श्रोतागण हैं वो शायद नहीं जानते। और ये वो बैकग्राउंड क्या है? वो बैकग्राउंड ये है कि जब 1960 के दशक में अमेरिका और रशिया के बीच में स्पेस वॉर चल रहा था, हर किसी में होड़ मची थी कि कौन पहले स्पेस को कॉन्कर करेगा, कौन पहले जो है वो अन्य ग्रहों पर जाएगा, जिसमें मुख्यतः वह चंद्रमा पर उतरना चाहते थे। अमेरिका और रशिया की इस होड़ में सबसे पहले स्पेस में तो रशियन पहुँच गए थे, लेकिन सबसे पहले चंद्रमा पर अंततः ऐसा कहा जाता है कि अमेरिकन्स पहुँचे, जिस पे काफ़ी आज भी संशय है और डिस्प्यूट है। प्रभुपाद ने ये पुस्तक इसलिए रची कि उस समय जो स्पेस वॉर चल रहा था अमेरिका और रशिया के बीच, तो उस बीच में वैदिक ज्ञान के आधार पे स्पेस में जाया जा सकता है या नहीं जाया जा सकता है, इसका उत्तर श्रील प्रभुपाद ने बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से दिया है। इस पुस्तक की एक बहुत विशेषता हमें स्पष्ट दिखाई देती है कि केवल दो अध्याय में श्रील प्रभुपाद ने पूरी विषय वस्तु को समेटा है। पहला अध्याय वो लिखते हैं प्रति पदार्थमय जगत या एंटी मैटर वर्ल्ड, और दूसरा अध्याय वो लिखते हैं ग्रह मालाओं की विशेषताएँ। और श्रील प्रभुपाद ने ये अपनी पुस्तक उनके गुरु महाराज कृष्ण कृपा मूर्ति श्री श्रीमद् भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज को समर्पित की है। प्रस्तावना में श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि एक जीवात्मा का जो कि सभ्य व्यक्ति है, तो उसकी दो इच्छाएँ हमेशा होती हैं। एक, हमेशा वो शाश्वत रहना चाहता है और दूसरा, वो हमेशा सुखी रहना चाहता है। लेकिन यहाँ पे अगर हम संसार में देखें तो ना वो शाश्वत है, क्योंकि बार बार उसकी मृत्यु हो रही, ना वो सुखी है। तो प्रभुपाद फिर आगे कहते हैं कि एक बहुत अच्छी बात अभी अभी हुई है कि अब लोगों में दूसरे ग्रहों में यात्रा करने की रुचि जो है वो बड़ी है। और श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि ये बहुत ही स्वाभाविक रुचि है, क्योंकि संवैधानिक रूप से उसे भौतिक और आध्यात्मिक आकाश में के किसी भी भाग में जाने का अधिकार है। तो श्रील प्रभुपाद सबसे पहले कहते हैं कि कोई भी किसी भी हिस्से में, किसी भी प्लेनेट के, चाहे इस जगत में, चाहे आध्यात्मिक जगत में जा सकता है। और अपने व्यक्तिगत प्रयास से भी वो ऐसा कर सकता है और उसके लिए बहुत सुगमता से केवल भक्ति योग का अभ्यास करके व्यक्ति इस उचित मार्ग और निर्देशन में पहुँच सकता है। तो इस तरीके से प्रस्तावना में प्रभुपाद कहते हैं कि हमें हमेशा सुखी और शाश्वत रहना है, लेकिन हम सुखी शाश्वत नहीं है और उस सुख और शाश्वतता को ढूँढने के लिए हम दूसरे ग्रहों पे जाना चाहते हैं। अब प्रभुपाद पहले चैप्टर में इस बात को समझाएँगे कि किस हिस्से में संसार के जाने से हमें यह शाश्वत सुख मिल सकता है। तो शुरुआत इस फ़र्स्ट चैप्टर की बहुत ही यूनिक तरीके से होती है। प्रभुपाद सबसे पहले कहते हैं कि अभी अभी रिसेंटली 27 अक्टूबर 1959 की द टाइम्स ऑफ़ इंडिया अखबार में एक खबर छपी है। तो प्रभुपाद कैसे एक उस समय की बहुत ही प्रसिद्ध खबर को लेकर और उसको धीरे धीरे व्यक्ति को आध्यात्मिक ज्ञान की तरफ़ मोड़ेंगे, ये इस चैप्टर की बहुत विशेषता है और हम में से जो भी प्रचार करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा उदाहरण भी है। तो स्टॉकहोम की एक न्यूज़ छपती है दी टाइम्स ऑफ़ इंडिया में कि एंटी प्रोटॉन की खोज करने के उसमें दो व्यक्तियों को जो है वो फिज़िक्स का नोबेल प्राइज़ दिया जा रहा है। तो दो व्यक्ति जो इनको फिज़िक्स का नोबेल प्राइज़ दिया जा रहा है और वो हैं डॉक्टर एमिलो सेगर और डॉक्टर ओवन चैम्बरलिन, जो सैन फ्रांसिस्को में पैदा हुए हैं एक, और डॉक्टर सेगर जो हैं वो इटली के हैं। तो उस खबर में ये भी लिखा हुआ है कि एक ऐसा अन्य ग्रह या प्रति जगत एंटी वर्ल्ड होना चाहिए जो कि प्रति पदार्थ या एंटी मैटर से निर्मित हो। प्रभुपाद यहीं से अपनी विषय वस्तु को लेते हैं कि जैसे ये फ़िज़िकल वर्ल्ड है जो मैटर से बना हुआ है तो इसके अगेंस्ट एक एंटी मैटर है और एंटी कण का जो प्रतिकण है, एंटी मैटर है, उससे बना हुआ एक जगत भी होना चाहिए। और बहुत लॉजिकल तरीके से श्रील प्रभुपाद तीन पॉइंट यहाँ से निकाल के लाते हैं। पहला पॉइंट ये लाते हैं कि जैसे एक फ़िज़िकल वर्ल्ड है, मैटर का बना हुआ, ऐसे ही एक प्रति विपरीत गुणों का बना हुआ एक संसार होना चाहिए, जिसको कहते हैं वो प्रति पदार्थमय जगत या एंटी मैटर। इसके बाद वो कहते हैं कि इस पदार्थमय संसार के अलावा जो एंटी मैटर वाला संसार है, उसको हमें अभी कोई भी अनुभव नहीं है, उसका बहुत सीमित अनुभव है। और तीसरा वो कहते हैं कि साइंटिस्ट ने ऐसा थ्योराइज किया है कि जब ये पति पदार्थ में मतलब एंटी मैटर और मैटर आपस में अगर टकराएँगे तो दोनों जो है वो विनष्ट हो जाएँगे। अब ये 1959 की बात है। अगर हम आज की समय की बात करें कि आज एंटी मैटर की जो सारी कॉन्सेप्ट्स हैं और जो थ्योरी है वो कहाँ तक पहुँची है तो हमें ये जान के बहुत हैरानी होगी कि लगभग हम एंटी मैटर के मामले में वहीं पे हैं जहाँ 1959 में थे। आज की अगर मैं आपसे बात करूँ तो आज हमारे पास बहुत बड़े बड़े पार्टिकल एक्सेलेटर्स हैं, जिनमें कि हम एंटी मैटर को बना सकते हैं। आज पूरे संसार में इतने सारे पार्टिकल एक्सेलेटर्स के होते हुए, लीनियर एक्सेलेटर्स के होते हुए भी टोटल एंटी मैटर जो शायद बना है, टोटल वो केवल कुछ नैनोग्राम्स में बना है। इसका अर्थ ये हुआ कि कोई भी मैक्रोस्कोपिक अमाउंट का एंटी मैटर भी आज तक कोई नहीं बना पाया। 1959 से हम 2021 में पहुँच गए, लेकिन फिजिक्स में हम लगभग वही हैं इस टॉपिक पे जहाँ पे उस समय थे। एंटी मैटर के बारे में अगर हम और आगे देखें तो थ्योरी लगभग वैसी है कि जैसे एक प्रोटॉन है, उसका एक शायद एंटी प्रोटॉन होता होगा जिसका कि सेम मास होता होगा लेकिन अपोजिट इलेक्ट्रिक चार्ज होता होगा, और नंबर का डिफरेंस जो है वो क्वांटम नंबर का बस डिफरेंस रहेगा। जो लोग फिजिक्स समझते हैं वो मेरी इस बात को समझेंगे। और फिर उन्होंने अभी भी वही थ्योरी दी हुई है कि अगर पार्टिकल और उसका एंटी पार्टिकल दोनों आपस में टकराएँगे तो एनहिलेट हो जाएँगे और उनसे कुछ फोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स या कभी-कभी कुछ लेस मैसिव पार्टिकल या एंटी पार्टिकल की पेयर्स निकलेंगी। ज़्यादातर ये सब आयोनाइजिंग रेडिएशन के फॉर्म में निकलेगा, अर्थात वो मैटर और एंटी मैटर दोनों नष्ट हो जाएँगे, केवल एनर्जी वहाँ पे बचेगी, क्योंकि हम सब जानते हैं कि E is equal to M C square, तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी होगा, तो मैटर जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम ये फिजिक्स सब क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि ये जो पूरा सिस्टम है कि ऐसा कैसे होता है, हम जो संसार में दुनिया देख रहे हैं, प्रभुपाद के समय जब ये कॉन्सेप्ट आया था तो उन्होंने कहा था कि शायद इसी संसार में मैटर भी होगा और एंटी मैटर भी होगा, जिसको प्रभुपाद आगे बहुत ही बताएँगे कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, एंटी मैटर मैटर एक साथ नहीं हो सकता। और प्रभुपाद की बात अब सही हो रही है फिजिक्स में। फिजिक्स में अब ये कॉन्सेप्ट आया है कि जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है जो दृश्य जगत है जिसको देखा जा सकता है, वो केवल ऑर्डिनरी मैटर का बना हुआ है, न कि इक्वल मैटर और एंटी मैटर का बना हुआ। और ये जो एसिमेट्री है, क्योंकि अब मैटर मैटर तो हमारे दृश्य जगत में आ गया, लेकिन balance E is equal to M C square के हिसाब से एंटी मैटर भी इक्वल अमाउंट में कहीं होना चाहिए। प्रभुपाद ने उस समय बोला था कि हाँ एंटी मैटर कहीं और होना चाहिए। फिजिक्स तब इस बात को नहीं मानता था, लेकिन अब फिजिक्स इस बात को मानता है कि ये जो एसिमेट्री है मैटर और एंटी मैटर की विजिबल यूनिवर्स में, ये एक्चुअली ग्रेटेस्ट अनसॉल्व्ड प्रॉब्लम है फिजिक्स की आज की तारीख में। और इस प्रोसेस को जिसमें इनइक्वलिटी मैटर और एंटी मैटर की समझी जाती है, इसको बायरोजेनेसिस करके एक पूरी साइंस है फिजिक्स के अंदर, पार्टिकल फिजिक्स में, जिसमें उसका उत्तर ढूंढा जा रहा है। लेकिन प्रभुपाद की अन्य ग्रहों की सुगम यात्रा में बहुत स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि ये जो दृश्य जगत है ये फिजिकल पार्टिकल से बना हुआ है, जो एंटी पार्टिकल है वो इस दृश्य जगत में नहीं है, वो तो दिव्य जगत में है, और इस तरह वो बैलेंस हो जाती है एनर्जी। लेकिन अगर कोई सुने और समझे तो इस बात को बहुत इजीली कॉन्सेप्चुलाइज किया जा सकता है कि ये एसिमेट्री जो दृश्य जगत में मैटर और एंटी मैटर की दिख रही है, पदार्थ और प्रति पदार्थ की दिख रही है, उसका कारण क्या है? क्योंकि आपने एंटी मैटर से बनी हुई जो पूरी दुनिया है उसको समझा ही नहीं है। क्योंकि जो एंटी मैटर होगा उसकी सारी प्रॉपर्टीज मैटर के अगेंस्ट होना चाहिए। और प्रभुपाद आगे इस कॉन्सेप्ट को लेकर आएँगे। तो मैटर की प्रॉपर्टी क्या है? मैटर की प्रॉपर्टी है कि वो दिखाई देता है, वो बनता है, वो नष्ट हो जाता है। तो एंटी मैटर इसके अपोजिट होना चाहिए, मतलब ना उसका कोई टाइम बनने का होना चाहिए, ना उसका नष्ट होने का कोई समय होना चाहिए, अर्थात वो क्या होना चाहिए? शाश्वत होना चाहिए। तो प्रभुपाद अब इसके बाद तुरंत जो है वो भगवत गीता और वेदों पे पहुँच जाते हैं। पहले वो वेदों के बारे में कॉन्सेप्ट बताते हैं कि वेद चार हैं और उन वेदों के अंदर जो ज्ञान है वो स्वयं भगवान से आया है और जो वेदों में पुरुषोत्तम अथवा परम सत्य को भगवान कहा गया है। और श्री भगवान का अर्थ होता है वो ऐश्वर्यमय व्यक्ति जो समस्त शक्तियों का उद्गम है। तो प्रभुपाद वहाँ पर ये कॉन्सेप्ट देते हैं कि क्योंकि सब कुछ जो है वो भगवान से आ रहा है, तो आधुनिक वैज्ञानिकों के द्वारा दो प्रकार की सीमित शक्तियों की खोज तो केवल विज्ञान की प्रगति का शुभारंभ मात्र है। प्रभुपाद कहते हैं इट इज जस्ट स्टार्टिंग. अब उन्हें उन दो कणों अथवा अणुओं के उद्गम स्रोत को ढूँढने के लिए आगे बढ़ना चाहिए। बोले ठीक है, आपने समझ लिया कि एक मैटर होता है, एक एंटी मैटर होता है, लेकिन ये मैटर और एंटी मैटर आए किससे हैं? इसका उत्तर साइंस के पास है क्या? इसका उत्तर साइंस के पास नहीं है। फिर उसके बाद प्रभुपाद कहते हैं कि क्या आप एंटी मैटर को डिफाइन कर सकते हो, प्रति पदार्थ में कण का वर्णन कर सकते हो? तो वो कहते हैं आप नहीं कर पाओगे, लेकिन भगवत गीता में इसका बहुत स्पष्ट वर्णन मिलता है।
और वो एकदम से भगवत गीता का सेकंड चैप्टर में जहाँ पे आत्मा के बारे में बहुत स्पष्ट बताया गया, उसकी एक एक विशेषता को बताते जाते हैं आत्मा की, और वो उससे बिल्कुल कोरिलेट करते जाते हैं कि देखो ये मैटर है और आत्मा जो है वो एंटी मैटर है। तो मैटर जो है वो नष्ट हो जाता है, छः जो है चेंजेस से गुजरता है, एंटी मैटर जो आत्मा है वो कभी भी नष्ट नहीं होता। इसके बाद में वो कहते हैं कि एंटी मैटर में कोई बदलाव नहीं आता है और मैटर में जो है वो बदलाव आता रहता है। और फिर कहते हैं कि श्रीमद् भगवत गीता में प्रति पदार्थ में कण के वर्णन का यह केवल शुभारंभ मात्र है, मतलब ये भी केवल स्टार्टिंग है। इसके बाद वो बहुत स्पष्ट रूप से बताते हैं कि जिस प्रकार से भगवान शाश्वत हैं वैसे ही आत्मा भी हमेशा शाश्वत होती है। और बोले विज्ञान की समसिद्धि सिद्धि तभी होगी जब भौतिक वैज्ञानिकों के लिए पति पदार्थ में कण के गुणों को जानना और उसे नश्वर भौतिक कणों के संपर्क से मुक्त कराना संभव होगा। तो फिर वो कहते हैं कि जो आत्मा है, जो पति पदार्थ में कण है, जो कि जीवन का और चेतना का स्रोत है, वो कुछ कवरिंग्स के अंदर बंधा हुआ है। और ये कवरिंग क्या है? ये सूक्ष्म शरीर की और स्थूल शरीर की कवरिंग्स हैं। बोले साइंस, असली में साइंस तब माना जाएगा जब वो इस एंटी मैटर को मैटर से अलग करना सिखाए, और जब तक वो ये नहीं सिखा रहा है साइंस अपना काम नहीं कर रहा है। इसके बाद में वो कहते हैं कि हम बाकी दोनों पॉइंट पे जो है वो साइंस के एग्री हो गए, और ये दो पॉइंट क्या है हमारे कि एक पति पदार्थ में अणु या कण होता है, तो हम इस बात के लिए भी एग्री हो गए कि इस पदार्थ में संसार के अतिरिक्त एक और संसार है जिसका हम केवल सीमित अनुभव कर सकते हैं, लेकिन प्रति पदार्थ में और पदार्थ में संसार एक दूसरे से टकरा के विनष्ट हो जाएँगे, इसके लिए बोले हम एग्री नहीं होते हैं। इसके लिए इसलिए एग्री नहीं होते क्योंकि अब प्रभुपाद कॉन्सेप्ट देंगे कि बेसिकली मैटर जो है उस वो नष्ट हो जाता है, लेकिन एंटी मैटर जो है वो हमेशा बना हुआ रहता है। तो एंटी मैटर हमेशा बना रहेगा, तो प्रभुपाद के अनुसार जो भगवान का जगत है, दिव्य जगत है, वो हमेशा बना रहेगा। और जो पदार्थ में संसार है वो आठ भौतिक तत्वों से बना हुआ है, और पति पदार्थ में जो है वो केवल भगवान की दिव्य शक्ति से बना हुआ है। तो इस तरीके से प्रभुपाद वहाँ पे फिर भगवान को लेकर आए और भगवान की शक्तियों को लेकर आए कि भगवान की शक्तियाँ दो होती हैं, एक निम्न शक्ति होती है और एक श्रेष्ठ शक्ति होती है। और बोले जो इन्फीरियर एनर्जी है भगवान की वो ये पूरा संसार है जो भौतिक जगत है, जो सुपीरियर एनर्जी है वो भगवान का दिव्य जगत है, और जो मार्जिनल एनर्जी है वो भगवान का वो जीवात्मा है। तो इस प्रकार से प्रभुपाद कहते हैं कि पदार्थ में जगत में सर्वोच्च ग्रह को क्या कहा जाता है? सत्यलोक या ब्रह्मलोक कहा जाता है। और उसमें सबसे निपुण लोग जो हैं वहाँ पे निवास करते हैं और वहाँ पे ब्रह्मा जी हैं, जो कि इस पदार्थ में जगत के प्रथम सृजित व्यक्ति हैं। लेकिन ब्रह्मा जी भी एक जीवात्मा है। ऑल्दो वो ब्रह्मांड के सबसे निपुण व्यक्ति हैं, लेकिन वो इतने निपुण नहीं कि उनको श्री भगवान की श्रेणी में रखा जाए। तो इस प्रकार से वैज्ञानिक वास्तव में सभी लोगों की सेवा करेंगे यदि वे पति पदार्थ में जगत की रचना की शोध करेंगे और उसका संचालन कैसे किया जा रहा है, वहाँ वस्तुओं का आकार किस तरह का होता है, वहाँ पर अधिष्ठाता व्यक्ति कौन है इत्यादि। तो फिर वो कहते हैं, अब प्रभुपाद भगवत गीता से भागवतम पे आ जाते हैं और कहते हैं कि भागवतम में इन तथ्यों का विशद रूपेण प्रकाश डाला गया है और अगर किसी को पढ़ना है तो इस तरीके से पढ़ना पड़ेगा। लेकिन फिर प्रभुपाद को पता है कि वैज्ञानिक लोग ऐसा करेंगे नहीं, इसलिए वो कहते हैं कि संसार में मनुष्य दो तरह के होते हैं, एक आध्यात्मवादी होते हैं और एक भौतिकवादी होते हैं। बोले आध्यात्मवादी जो व्यक्ति हैं वो वेद जैसे अधिकृत शास्त्रों से ज्ञान प्राप्त करते हैं और जो भौतिकतावादी व्यक्ति हैं वो यहीं पर अपने आकलन के हिसाब से ज्ञान को प्राप्त करना चाहते हैं। फिर प्रभुपाद कहते हैं कि जो आध्यात्मिक व्यक्ति हैं उनका ज्ञान ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वो गुरु शिष्य परंपरा के आधार पर ज्ञान आ रहा है। और जो प्रगाढ़ भौतिकतावादी हैं वे भगवान को और पति पदार्थ में जगत अर्थात एंटी मैटर से बने हुए दिव्य जगत को मानते नहीं हैं। और उनके लिए प्रभुपाद के लिए की बहुत अच्छी संज्ञा है, वो कहते हैं कि ये लोग बहुत अभागे व्यक्ति हैं क्योंकि ये कभी-कभी दूसरे प्रकार से अति निपुण, शिक्षित और उन्नत हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये भगवान को नहीं जान पा रहे हैं इसलिए ये बहुत अभागे हैं, भ्रमित हैं, क्योंकि उन्हें सही ज्ञान नहीं है। और फिर वो उस बात को एंड करते हैं ये कहते हुए कि लेकिन अब एक शुभ चिन्ह मुझे दिखाई दे रहा है कि एटलीस्ट जो भौतिक वैज्ञानिक हैं, फिजिसिस्ट हैं, वो धीरे-धीरे पति पदार्थ में जगत के क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन जैसा हमने देखा कि 1959 से लगा कि 2021 तक उनको बहुत कुछ ज्ञान नहीं मिल पाया क्योंकि उन्होंने ज्ञान के सही स्रोत को ढूंढा ही नहीं है। प्रभुपाद फिर से कहते हैं कि बाकी सब हम बात सुन रहे हैं, मान रहे हैं उनकी, लेकिन ये सोचना कि जिस दिन मैटर एंटी मैटर का जगत मिलेगा तो नष्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। बोले नष्ट तो पदार्थ में जगत रोज हो रहा है, रोज हम देख रहे हैं कि नष्ट हो रहा है, लेकिन पति पदार्थ में एंटी मैटर वाला जगत कभी भी नष्ट नहीं होगा। जो नष्ट हो रहा है वो क्या है? वो प्रकृति की संज्ञा दी जाती है उसको। ये रजोगुण, तमोगुण और सत्वगुण के अधीन है और इसलिए ये नष्ट हो रहा है। और बोले ब्रह्मा जी तक का लोग भी नष्ट होगा, ऑल्दो उसका ड्यूरेशन टाइम का ज़्यादा है।
तो प्रभुपाद फिर ड्यूरेशन को कैलकुलेट करके बताते हैं कि किस तरीके से वो नष्ट होगा, कितने सालों में नष्ट होगा, कितने सोलर ईयर्स लगेंगे उसको। फिर कहते हैं कि वे ही जीवात्मा जो पदार्थमय जीवन की प्रकट अवस्था में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की प्रेममय सेवा में लग जाती हैं, पदार्थमय शरीर छोड़ देने के बाद निसंदेह प्रति पदार्थ में संसार में चली जाती है। अगर कोई कहे कि इस चैप्टर का सार क्या है तो ये प्रभुपाद की लाइन ही इस चैप्टर का पूरा सार है। और इसको बहुत ध्यान से समझना चाहिए कि जो जीवात्माएँ पदार्थमय जीवन अर्थात मटेरियल लाइफ में जीते हुए पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की प्रेममय सेवा में लग जाती है मतलब आज से वो सेवा करने लगती हैं तो जब वो पदार्थ में शरीर मतलब मटेरियल बॉडी को छोड़ती हैं तो निसंदेह प्रति पदार्थ में संसार में चली जाती हैं एंटी मैटर वाले संसार में चली जाती हैं और इसी को अमृतत्व जो है वो कहा जाता है। तो जो पति पदार्थ में कार्यों के अभ्यास से श्री भगवान के पास लौटते हैं मतलब आज हमें पदार्थ में शरीर में रहते हुए कार्य कैसे करने हैं, पति पदार्थमय कार्य करने हैं एंटी मैटर वर्क करने हैं। तो ये क्या है प्रति पदार्थमय कार्य? प्रभुपाद का लॉजिक आता है। वो कहते हैं कि ये औषधियां हैं। बोले जैसे कोई बीमार होता है तो डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर उसको दवाई का नुस्खा देता है और वो रोग मुक्त हो जाता है। बोले उसी प्रकार भौतिकतावादी व्यक्ति क्या है, एक बीमार आदमी है और उसको किसी कुशल आध्यात्मिकवादी डॉक्टर के पास जाके सलाह लेनी चाहिए। तो यहाँ प्रभुपाद का जो फार्मेसी का बैकग्राउंड है वो दिखाई देता है कि वो बार बार जन्म मृत्यु जरा रोग कष्टों से पीड़ित है और अगर एक बार भगवत धाम वापसी के उपचार को प्रभुपाद उसको बोलते हैं बैक टू गॉड ट्रीटमेंट, तो प्रभुपाद क्या कर रहे हैं, बैक टू गॉड ट्रीटमेंट कर रहे हैं। बोले उसको ये स्वीकार करना पड़ेगा इस ट्रीटमेंट को। तो अगर वो इस ट्रीटमेंट को स्वीकार कर लेगा तो क्या होगा, पति पदार्थ में संसार में प्रवेश कर लेगा जहां जन्म मृत्यु के स्थान पर शाश्वत जीवन है। फिर प्रभुपाद बताते हैं कि प्रलय भी दो तरह का होता है। बोले छोटा प्रलय होता है आंशिक प्रलय, और एक जो है वो कंप्लीट प्रलय होता है जो अंत में होता है। और बोले जब कंप्लीट प्रलय होता है तब भी जो है टकराव नहीं हो रहा है, बोले केवल भौतिक जगत ही नष्ट हो रहा है। नित्य विद्यमान रहने वाला प्रति पदार्थ में जगत भौतिक विज्ञानी के लिए दृष्टिगोचर ही नहीं है। तो प्रभुपाद भी ये बता रहे हैं कि आप अगर सोचोगे भी कि आप माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप या कोई भी स्कोप से देख लोगे पति पदार्थ में जगत को तो उसे नहीं देख पाओगे। उसे पति पदार्थ में जगत के बारे में केवल इतनी जानकारी हो सकती कि उसके अस्तित्व के सिद्धांत पदार्थ में जगत के गुणों के पूर्णतः विपरीत हैं। बोले इतना बस आप स्पेकुलेशन कर सकते हो कि अगर है ऐसा संसार और होना ही चाहिए E is equal to M C square के हिसाब से, तो डेफिनेटली वो संसार है, लेकिन केवल हम उसकी क्वालिटीज को, कैरेक्टरिस्टिक्स को स्पेकुलेट कर सकते हैं। उसके हम, बारे में हम जो है वो थोड़ी बहुत आंशिक रूप से जानने का प्रयास कर सकते हैं, सिद्धांत बना सकते हैं, लेकिन हम उसको अपने इस आँखों से नहीं देख सकते। तो इस प्रकार ये जो वैदिक ज्ञान है वो ब्रह्मा जी के हृदय से होता हुआ किस तरीके से नारद मुनि के पास आया और किस प्रकार से ज्ञान शुरुआत में भगवान श्री कृष्ण ने विवस्वान को दिया था और गुरु शिष्य की परंपरा हुई, ये सब प्रभुपाद बताते हैं। और बोले, अब अगर आपको समझना है तो ये तो उन्होंने क्लियर कर दिया कि भाई आपको किसी मटेरियल इक्विपमेंट से आपको पति पदार्थ में जगत नहीं दिखाई देगा। तो अब प्रभुपाद बताते हैं कि दिखाई कैसे देगा फिर? तो पति पदार्थ में या एंटी मैटर जगत को या दिव्य जगत का विवरण समझने के पहले व्यक्ति को अपनी आदतों में और हृदय में बहुत निर्मल होना पड़ेगा। बोले, जब तक वो निर्मल नहीं होगा, उसको ये एंटी मैटर वाला जगत नहीं दिखाई देगा। तो भक्ति योग एक विस्तृत वैज्ञानिक दिव्य कार्य है, जिसे नवीन साधक और पूर्ण योगी दोनों ही कर सकते हैं। तो ये भी नहीं है कि इसके लिए बहुत हमें पूर्णता, कुशलता लानी पड़ेगी। अगर आप नवीन साधक भी हो तो भी आप ये काम कर सकते हो। बस आपको सबसे पहले क्या करना है, भगवत गीता, भागवतम का जो है बस संक्षिप्त विवरण जो दिया गया है उसको समझना है और इसके बाद में भगवान श्री कृष्ण के बारे में जानना है और उनके कहे अनुसार अपने जीवन को आचरण में रखना है। तो जिस प्रकार पेड़ की जड़ में पानी देते हैं तो शाखाओं पत्तियों को अपने आप पानी मिल जाता है। उसी प्रकार जब पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण की पूजा करते हैं तब वो पदार्थ में संसार के समस्त विवरण अपने आप प्रकाशित हो जाते हैं और भक्त का हृदय बिना भौतिक रूप से कार्य किए हुए घोषित, पोषित हो जाता है। और यही भगवत गीता का रहस्य है। तो प्रभुपाद यहाँ पे भगवत गीता का रहस्य बताते हैं कि किस प्रकार से यहाँ से हम आगे बढ़ सकते हैं। तो बोले एंटी मैटर वाले संसार में एंट्री के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? भौतिक जगत से अलग तरीका है वहाँ एंट्री करने के लिए। तो आप अपने अंतरिक्ष यान, उपग्रह, अग्निबाण आदि से वहाँ जाने का प्रयास कर सकते हो, लेकिन आप वहाँ पहुँच नहीं पाओगे। और भगवत गीता में बताया गया कि कैसे वहाँ पहुँचा जा सकता है। तो जिन्होंने दिव्यता का साक्षात कर लिया है, वे व्यक्ति उत्तरायण के समय में सूर्य जब अपनी उत्तर की यात्रा पर होता है, शुभ क्षणों में जब अग्नि और प्रकाश का देवता वातावरण को नियंत्रित करते हैं, अपने पदार्थ में शरीर को छोड़कर पति पदार्थ में जगत में पहुँच सकते हैं। तो ये भगवत गीता में ये भी कहा गया है कि कैसे हम यहाँ से छोड़ के वहाँ पर जा सकते हैं, लेकिन जिसकी भी वहाँ एंट्री की इच्छा है उसको सबसे पहले भक्तिमय सेवा के साधनों का और क्रियाओं को अपनाना पड़ेगा। जब वो इन सब क्रियाओं को अपनाएगा तब वो कुशल आध्यात्मवादी व्यक्ति के निरीक्षण में और उनके संरक्षण में आगे भक्ति में बढ़ सकता है। इसलिए प्रभुपाद कहते हैं कि भक्ति योग सभी के लिए सबसे अच्छी संजीवनी है और बोले कलयुग में तो भगवान ने इसको और भी आसान कर दिया है। कैसे आसान कर दिया है? क्योंकि अपने महान दानशूर और मुक्त हृदय अवतार श्री चैतन्य महाप्रभु के रूप में बंगाल में प्रकट होकर उन्होंने संकीर्तन आंदोलन अर्थात गायन, नृत्य और भगवत नाम का कीर्तन प्रचार के द्वारा कोई भी व्यक्ति भक्ति योग के तत्वों को शीघ्रतापूर्ण ग्रहण कर सकता है और इस प्रकार उसकी हृदय की समस्त आशंकाएँ दूर हो जाएँगी, भौतिक क्लेश मिट जाएगा और दिव्य ज्ञान आनंद उतर आएगा। और फिर प्रभुपाद कहते हैं, ब्रह्म संहिता के पाँचवें अध्याय में भी यही बताया गया कि बहुत सारी ब्रह्मांड है और उन बहुत सारे ब्रह्मांड में जो कुछ हमें दिखाई दे रहा है भौतिक रूप में, वो केवल भगवान की एनर्जी का एक चौथाई हिस्सा है। भगवान की एनर्जी का तीन चौथाई हिस्सा तो शाश्वत आध्यात्मिक जगत में है। तो भगवान की जो है सर्वाधिक सृजनात्मक शक्ति जो है वो दिव्य जगत में है, वो यहाँ पर भगवान दिखाते ही नहीं है। और इसके बाद मास्को के एक समाचार पत्र का हवाला देते हैं प्रभुपाद 1960 के, और वो कहते हैं कि रशिया के सुप्रसिद्ध खगोल विज्ञान के अध्यापक बोरिस बोरोत्सेव वेलिमिनो ने बताया कि ब्रह्मांड में अनगिनत ग्रह होना चाहिए जिनमें बुद्धिमान जीव रहते हैं। तो प्रभुपाद बहुत वेल रेड हैं और वो वहाँ से उस चीज़ को पकड़ते हैं कि यहाँ रशिया का एक साइंटिस्ट बोल रहा है और फिर तुरंत जो है वो ब्रह्म संहिता का श्लोक दे देते हैं कि यस्य प्रभा प्रभवतो जगदंड कोटि कोटिश्य वे वसुधादि विभूति भिन्नम। तद ब्रह्म निष्कलम अनंत विशेष भूतम गोविंदमादि पुरुषम त्वम भजामि। तो ब्रह्म संहिता के उस उद्धरण के अनुसार रूसी खगोल वैज्ञानिक द्वारा किए गए अनंत ग्रह ही नहीं, अनंत ब्रह्मांड भी हैं। बोले उसको तो इतना ही पता कि अनंत ग्रह हैं, हम तो कह रहे हैं अनंत ब्रह्मांड भी हैं और आज अब साइंटिस्ट भी इस बात को मानते हैं, इसीलिए लोगों ने अब यूनिवर्स शब्द को हटा दिया है, अब वो कहते हैं मल्टीवर्स। तो अब बहुत सारे यूनिवर्स हैं, ये साइंस भी मान गया है। और फिर उसके बाद प्रभुपाद एक और प्रोफेसर व्लादिमीर अल्पातो जीव शास्त्री का भी उदाहरण देते हैं। तो हमें यहाँ दिख रहा है कि प्रभुपाद अमेरिका अभी गए नहीं हैं, लेकिन 1960 में भी वो इतने सब संसार में क्या चल रहा है और क्या साइंटिस्ट क्या थ्योरी दे रहे हैं, ये सब अप टू डेट हैं वो। तो वो कहते हैं कि उन्होंने कहा है ऐसा कि पृथ्वी जैसा ही जीवन अन्य ग्रहों पर भी हो सकता है। और रसायन शास्त्र के विद्वान डॉक्टर निकोलाई जोरोव ने भी ये कहा है कि मंगल ग्रह पे भी हो सकता है जीवन हो। तो इस प्रकार प्रभुपाद बहुत सारे साइंटिफिक एविडेंस भी बोल रहे हैं कि संसार में केवल जीवन यहीं पर नहीं है, संसार में जीवन और भी जगह हो सकता है।
तो अगर कोई पदार्थ में आकाश के किसी अन्य ग्रह में प्रवेश करना चाहे तो उसे वर्तमान शरीर छोड़ने के बाद तुरंत वहाँ जा सकता है। इस प्रकार यदि कोई चंद्रमा, सूर्य, मंगल ग्रह पर जाना चाहे तो उसके लिए उसे आवश्यक क्रियाएँ करके वो ये भी कर सकता है। बोले, ये भी भगवत गीता में दिया गया है कि मृत्यु के समय व्यक्ति जिस वस्तु का चिंतन करता है और विचार में मग्न होकर शरीर त्याग करता है, वही विशिष्ट वस्तु उसे मृत्यु के बाद प्राप्त होती है। तो अगर वो संसार छोड़ के मंगल ग्रह का ध्यान करेगा मरते वक्त तो वो मंगल ग्रह पहुँच जाएगा। और बोले, श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के बत्तीसवें अध्याय में चंद्रमा पे जाने की प्रक्रिया भी बताई गई। तो प्रभुपाद इस तरह से कहते हैं कि ठीक है, बाकी ग्रहों पे भी जा सकते हैं अष्टांग योग की पद्धति का पालन करके, लेकिन व्यक्ति जो है यहाँ पे गुमराह है और उसकी आत्मा कितनी शक्तिशाली वो जानता ही नहीं है, इसीलिए बोले वो पावरलेस हो गया है। तो इसीलिए श्रीमद् भागवतम का वर्णन के आधार पे हम किसी भी ग्रह पे जा सकते हैं, लेकिन हमें किसी भी ग्रह पे जाने के बाद वापस आना पड़ेगा, ये प्रभुपाद कहते हैं। केवल भगवान के ग्रह पे जाके हमें वापस नहीं आना पड़ेगा। इसलिए सिद्ध योगी वो है जो पूर्ण चेतना में देह त्याग करे और वो किसी और भौतिक ग्रह पे ना जाकर भगवान के ग्रह पर जाना चाहे। तो इस प्रकार से वो कहते हैं कि मृत्यु रूपी कसौटी के समय व्यक्ति प्राण शक्तियों को कैसे स्थिर करता है, उस पर निर्भर करेगा कि वो कहाँ जाएगा। तो मनुष्य जो है स्वतंत्र इच्छा से संपन्न है, वो चाहे जहाँ जा सकता है, ऐसा प्रभुपाद कहते हैं। लेकिन मानव निर्मित उपग्रह और यांत्रिक अंतरिक्ष वाहन कभी भी बाहरी अंतरिक्ष ग्रहों में नहीं जा पाएँगे, ऐसा भी वो कहते हैं कि बीच के अंतरिक्ष के ग्रहों में हम मैकेनाइज तरीके से जा सकते हैं, लेकिन बहुत दूर के ग्रहों में नहीं जा सकते हैं। इसलिए अगर किसी को सकारात्मक कार्य करना है तो सबसे पहले गुरु की शरण लेनी पड़ेगी, फिर उसके बाद में उचित दीक्षा लेनी पड़ेगी, गुरु को संतुष्ट करना पड़ेगा और बुद्धिमत्तापूर्ण प्रश्न पूछ के अपने सारे डाउट्स को क्लियर करना पड़ेगा और सदैव महान ऋषियों के चरण चिन्हों का पालन करने का प्रयास करना पड़ेगा। जब इस प्रकार ग्रंथ पढ़ते हुए व्यक्ति आध्यात्मिक वातावरण में रहेगा और सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग करेगा कि पा, पालन पोषण के मात्र के लिए जितना धन आवश्यक है उससे उतने में संतुष्ट रहेगा, भगवान की विशेष तिथियों पर उपवास करेगा और गौ माता विद्वान ब्राह्मण सबके लिए आदर का भाव रखेगा, कीर्तन करेगा, अभक्तों का संग टालेगा और बहुत सारे शिष्यों को स्वीकार नहीं करेगा, केवल ग्रंथ वाक्यों का उदाहरण दे के महान विद्वान के रूप में अपने आप को प्रस्तुत नहीं करेगा। और ये जो चौदह बातें हैं इनका सफल अभ्यास करता रहेगा मानसिक संतुलन बनाते हुए, और मोह शोक से ग्रसित नहीं होगा, किसी और का अनादर नहीं करेगा, किसी की पूजा पद्धति का भी अनादर नहीं करेगा, लेकिन भक्तों की निंदा को वो कभी सहन नहीं करेगा। और अगर किसी के मन से वो दुख नहीं पहुंचाएगा तो ऐसे बीस नियमों में से पहले तीन प्रभुपाद कहते हैं सबसे आवश्यक हैं। और जो अगर ये नियमों का पालन करेगा, भक्तों का संग करते हुए और पवित्र नाम का जप करता रहेगा और दिव्य विषय वस्तु का श्रवण करता रहेगा और भगवान के जो जन्म स्थान है मथुरा में अपना निवास स्थान बनाएगा या वहाँ पर जाएगा, धाम यात्रा करेगा और विग्रहों की पूजा करेगा तो ये सारी बातें कोई भी जो है किसी भी कोने में रह के संसार के कर सकता है। ये प्रभुपाद उस समय कह रहे हैं जब वो अभी अमेरिका नहीं गए बोले इस पे और ज़्यादा जानकारी के लिए भक्ति रसामृत सिंधु पुस्तक को जो है वो पढ़ना चाहिए। और इस प्रकार जब व्यक्ति करेगा तो उसकी आध्यात्मिक प्रगति होगी और वो भगवान के दिव्य धाम को जाने का अधिकारी हो जाएगा। जैसे कि परीक्षित महाराज ने केवल सुखदेव गोस्वामी से श्रवण करके जो है स्तर प्राप्त कर लिया। सुखदेव गोस्वामी ने वही स्तर स्तर अपने महान पिता के दिव्य संदेश को शब्दशः निरूपण करके प्राप्त कर लिया। प्रहलाद महाराज ने नारद मुनि से जो सुना उसको स्मरण करके इसको प्राप्त कर लिया। भाग्य की देवी लक्ष्मी जी ने केवल भगवान के चरण कमलों की सेवा करके ये प्राप्त कर लिया। राजा पृथु ने केवल भगवान की पूजा करके यश प्राप्त कर लिया और रथ के सारथी अक्रूर ने मात्र भगवान के स्तुति गायन के द्वारा इसको प्राप्त कर लिया। रामचंद्र जी के प्रसिद्ध भक्त हनुमान जी ने केवल भगवान के आदेशों का पालन करके ये प्राप्त कर लिया और महान योद्धा अर्जुन ने केवल भगवान का मित्र होकर इसको प्राप्त कर लिया और बलि महाराज ने स्वयं के शरीर सहित सब कुछ श्री भगवान को समर्पित करके ये प्राप्त कर लिया। तो ये भक्ति की नौ प्रामाणिक विधियाँ हैं। तो हम देखते हैं कि कैसे प्रभुपाद मैटर एंटी मैटर से होते हुए भक्ति पर आ गए और भक्ति की विभिन्न विधियाँ और कैसे भक्ति में अपने आप को हम प्रगति कर सकते हैं, ये भी प्रभुपाद ने सिखा दिया। और एक रूसी वैज्ञानिक का और उदाहरण देते हैं कि मनुष्य को सदा जीवित रहने के विषय में सहायता कर सकती है। तो प्रभुपाद कहते हैं कि सदैव अगर जीवित रहना है तो एक ही उपाय है, और बोले वो उपाय है कि आध्यात्मिक जीवन को समझना पड़ेगा, जीवात्माएँ हम इसको समझना पड़ेगा। तो हम वैसे भी शाश्वत हैं, हमें यहाँ पे बहुत जीवित रहने का प्रयास करने की आवश्यकता नहीं है। और बोले ज़्यादातर लोग अपना सिद्धांत प्रस्तुत करते हैं जिनमें आखिरी में ये लिखा रहता है कि यह समझना मुश्किल है और हमारी कल्पना शक्ति इसे ग्रहण नहीं कर सकती, ये अबोध्य है, लेकिन इसका केवल अर्थ यह है कि एक्चुअली उन, उन्होंने जो कुछ भी दिया है वो सही आंकड़ों पर आधारित नहीं है। बोले इसलिए समस्त भौतिक आकारों का परिवर्तन का नियम लागू होता है, लेकिन एनर्जी कभी लॉस नहीं होती है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि प्रभुपाद ने प्रति पदार्थ में जगत पे इतने अच्छे उदाहरण के द्वारा बताया कि जो भगवान है वो समस्त योनियों के पिता हैं और उनके द्वारा ही सब कुछ जो है संचालित हो रहा है। तो भगवत गीता और भागवतम को अगर हम अच्छे से पढ़ें और सनातन धर्म के अनुयायी बने तो हम इन सारे सिद्धांतों पर चलते हुए शाश्वत जीवन को प्राप्त कर सकते हैं और भगवान के धाम लौट सकते हैं। बोले, यही भगवान ने सिखाया है और क्योंकि ये बात भारत भूमि में कही गई थी, इसलिए इसको फैलाने की ज़िम्मेदारी हर व्यक्ति की है, स्पेशली जो भारतीय है उसकी तो है ही। तो ये प्रभुपाद का पहला चैप्टर वो यहाँ पर समाप्त करते हैं। तो पति पदार्थमय जगत के बारे में, एंटी मैटर के बारे में इतनी गहन जानकारी प्रभुपाद ने इस पुस्तक में पहले अध्याय में हमें दी है और इतने साइंटिफिक तरीके से उस बात को प्रेजेंट किया है कि इतने सालों के बाद भी वो इतनी वैलिड है, आज भी हम पढ़ के बहुत कुछ अपने जीवन में इसको उतार सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Hare Krishna Hare Hare ओ हरे कृष्णा।